हेलो एवरीबॉडी, सभी साथियों को राम राम, नमस्ते, हाय हेलो, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी ठीक ठाक होंगे, तंदुरुस्त होंगे और आप अपने आने वाले एग्ज़ाम की तैयारी ज़बरदस्त तरीके से कर रहे होंगे। दोस्तों, indian airforce में भर्ती निकली है, अनेक प्रकार के पद हैं, टोटल वैकेंसी पंद्रह सौ है। ठीक है, अनेक प्रकार की वैकेंसी है तो जो क्वालिफिकेशन है वो भी अलग अलग है। खास बात दोस्तों इसमें यह है कि इसमें फ़ीमेल भी अप्लाई कर सकती है, यानी कि मेल और फीमेल दोनों के लिए भर्ती है। तो यदि आप इंटरेस्टेड हैं जानने में तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। और दोस्तों यदि आपने अभी तक Knowledge TV desi Tau YouTube channel को SCRIBE नहीं किया है तो SCRIBE कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको हर रोज़ जॉब और जॉब से जुड़ी अपडेट सही समय पर मिलती रहती है। वीडियो को LIKE नहीं किया है तो LIKE कर दीजिएगा, ठीक है। तो देखिए क्या कुछ कहा गया है। तो दोस्तों indian airforce की ये वैकेंसी है, group c की ये वैकेंसी है। क्या है? group c की वैकेंसी है। और दोस्तों यहाँ से तीन अप्रैल से फॉर्म शुरू हो गई हैं और तीस दिन तक आप फॉर्म भर सकते हो। क्या है? तीन अप्रैल से शुरू हो गई हैं और तीस दिन तक आप फॉर्म भर सकते हो। ठीक है, आगे चलते हैं जी। टोटल पोस्ट इसके अंदर दोस्तों पंद्रह सौ पंद्रह है। कितनी है? पंद्रह सौ पंद्रह है। बहुत अच्छी वैकेंसी है दोस्तों, बड़ी भर्ती है। और इसमें दोस्तों एज अट्ठारह से पच्चीस साल है। क्या है? एज अट्ठारह से पच्चीस साल है और लास्ट डेट को काउंट की जाएगी कि आप कितने साल के इसके अंदर होते हो। यहाँ पे देखिए दोस्तों, सीनियर कंप्यूटर ऑपरेटर है तो डिग्री होनी चाहिए दोस्तों, ग्रेजुएशन होनी चाहिए मैथमेटिक्स में या स्टैटिस्टिक्स में, ठीक है, इनमें से एक सब्जेक्ट होना चाहिए। सुपरिटेंडेंट स्टोर है दोस्तों, कोई भी डिग्री पास कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकता है। स्टेनो ग्रेड टू उनतालीस वैकेंसी है, एलडीसी की तिरपन वैकेंसी है, हिंदी टाइपिस्ट की बारह वैकेंसी है। और इन तीनों के लिए दोस्तों क्वालिफिकेशन क्या रहेगी आपकी? बारहवीं और टाइपिंग नॉलेज। क्या है? बारहवीं और टाइपिंग नॉलेज। उसके बाद में दोस्तों छठे नंबर पे देखिए स्टोर कीपर की वैकेंसी है, बारहवीं बेस पे ये भर्ती है। सिविलियन मैकेनिकल ट्रांसपोर्ट ड्राइवर, तो दोस्तों दसवीं पास होना चाहिए और वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस आपके पास में होना चाहिए। उसके बाद में है कुक की वैकेंसी, दसवीं पास, साथ में कैटरिंग का डिप्लोमा होना चाहिए। उसके बाद में दोस्तों पेंटर की वैकेंसी है। किसकी है? पेंटर की। इसमें सत्ताईस पोस्ट है। कारपेंटर है बत्तीस पोस्ट है। दसवीं होनी चाहिए और साथ में रिलेवेंट आईटीआई सर्टिफिकेट होना चाहिए। पेंटर के लिए पेंटर का, कारपेंटर के लिए कारपेंटर का। उसके बाद में आया या वार्ड सहायिका, छः वैकेंसी दोस्तों इसके अंदर। मैट्रिकुलेशन दसवीं पास होना चाहिए, एक साल का एक्सपीरियंस हो तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों हाउस कीपिंग स्टाफ फीमेल सफाई वाला, ठीक है, तो तीन सौ पैंतालीस वैकेंसी है।
मैट्रिकुलेशन, ठीक है, दसवीं पास। लॉन्ड्री मैन चौबीस वैकेंसी है, मैस स्टाफ एक सौ नब्बे वैकेंसी है, एम टी एस चार सौ चार वैकेंसी है, ठीक है। इसमें आपकी दसवीं पास होनी चाहिए दोस्तों, और एक साल का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद में टेलर की वैकेंसी है सात है, टिन स्मिथ एक है, कॉपर स्मिथ और सीट मेटल तीन है। यहाँ पे दोस्तों क्वालिफिकेशन दसवीं प्लस में रिलेवेंट आईटीआई, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों फायरमैन की है, दसवीं पास होना चाहिए, साथ में फायर फाइटिंग का सर्टिफिकेट आपके पास में होना चाहिए। फायर इंजन ड्राइवर मैट्रिकुलेशन साथ में तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। फिटर मैकेनिकल ट्रांसपोर्ट दसवीं प्लस में आईटीआई होनी चाहिए दोस्तों आपके पास में। उसके बाद में है ट्रेड्समैन मैट, दसवीं पास होना चाहिए। उसके बाद में है लेदर वर्कर दो, टर्नर एक, wireless operator mechanic H S W, ठीक है, इसमें tenth with I T I, tenth with I T I दोस्तों। तो ये दोस्तों पूरा सत्ताईस प्रकार की वैकेंसी इसके अंदर आपने देख लिया है, ठीक है, अलग अलग क्वालिफिकेशन है और मैं विश्वास दिलाता हूँ आपको एक वैकेंसी तो इसमें आपके लिए ज़रूर होगी, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर क्लिक करके आप ऑफिशियल नोटिस को डाउनलोड कर सकते हैं। और भरना कैसे दोस्तों, आपको ऑफलाइन फार्म भरना है, सारे डॉक्यूमेंट साथ लगाने हैं और फिर इसको डाक द्वारा दिए गए एड्रेस पर पहुंचाना है। एड्रेस वेड्रेस देखने के लिए, ऑफिशियल नोटिस डाउनलोड करने के लिए दोस्तों इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से आप चेकआउट कर सकते हैं। और दोस्तों टेलीग्राम ग्रुप पर भी मैं ऑफिशियल नोटिस इसका शेयर कर रहा हूं पीडीएफ के रूप में, वहां से भी आप देख सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करने का लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। तो दोस्तों तीन तारीख से फार्म शुरू हुए हैं, तो अगले दो या तीन तारीख तक आप इसके लिए जो आवेदन है वो कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद। भगवान करे आप सभी का समय शुभ रहे।